हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे गंधार ऑयल के बारे में। आज जो एक दमदार लिस्टिंग हमको देखने को मिली गंधार ऑयल की, और उसके बाद भी जो तेज़ी आपने देखी वो अपने आप में काफ़ी शानदार थी, इसमें कोई दोहराई नहीं है। लेकिन जो सबसे बढ़िया बात है कि क्या यहाँ से और आगे भी स्टॉक में कोई एक्सपेक्टेशन करके चलनी चाहिए, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे एंड ज़रूर कंपनी को समझेंगे कि हाँ यहाँ पे कंपनी का ग्रोथ पर्सपेक्टिव क्या है, राइट। तो इसको वीडियो को देखिएगा पूरा, क्योंकि इसके अंदर बात करने वाले हैं सारे पॉइंट्स के बारे में। उससे पहले दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, गंधार ऑयल 75% के प्रीमियम पर लिस्ट होता है। ज़रूर हम कह सकते हैं जो ग्रे मार्केट का एक्सपेक्टेशन था उससे भी काफ़ी ज़्यादा ऊपर आपने इसकी लिस्टिंग देखी। एंड मुझे लगता है कि जो एक साथ जो सारे आईपीओ आज लिस्ट हुए हैं एंड इसमें जो बढ़िया आईपीओ थे, मतलब जिनके अंदर सब्सक्रिप्शन काफ़ी बढ़िया आया था, आज उन आईपीओ ने सबने हम कह सकते हैं बहुत कमाल किया और सारों ने अच्छा खासा पैसा बना के दिया। आप देखिए आई रेडा से शुरू हुआ, आई रेडा ने छप्पन फाड़ के रिटर्न्स आपको डिलीवर किए। और हम कह सकते हैं टाटा टेक्नोलॉजी तो वो छप्पन भी फाड़ दिया, <laughs> मतलब इतना ज़्यादा आप कह सकते हैं कि छत तोड़ के रिटर्न जो बोलते हैं वो कमा कर दिए। फिर गंधार ऑयल ने भी हम कह सकते हैं एग्जैक्टली ऐसा ही परफॉर्मेंस किया जो बहुत बढ़िया था, क्योंकि एक्सपेक्टेशन इतनी तो नहीं थी, ये बात तो सही है, एंड इससे ज़्यादा जब बनता हुआ नज़र आता है तो उसको बिल्कुल हम बढ़िया ही कहेंगे। सो अच्छा एक लिस्टिंग देखने को मिला, एक बहुत बढ़िया प्रीमियम पर हुआ और उसके बाद भी आपको बढ़िया देखने को मिला है स्टॉक का मूवमेंट। याद रखिएगा दोस्तों, गंधार ऑयल का जो कामकाज है, ये सेवरल प्रोडक्ट्स बनाते हैं जिसमें पर्सनल केयर, हेल्थ केयर और परफॉर्मेंस ऑयल आता है, जिसमें ये पी एच पी ओ एक उनका पूरा है। फिर lubricant and process insulating oils company बनाती है जिसको पी आई ओ कहते हैं। और ये डिविजन्स कर रखे इन्होंने under the brand name of Divyol. इनका जो ब्रांड नेम है याद रखिएगा उसका नाम डिव्योल है, जिसके तहत कंपनी जो है वो बेसिकली आपको कारोबार करती हुई नज़र आती है। फ्रेंड्स अगर और समझें तो ये बात ज़रूर है कि आज जो एक्सपेक्टेशन से ऊपर लिस्टिंग हुई, क्योंकि आप 75% ऊपर ये लिस्ट होता है शेयर, जिसमें ये 295.40 पे लिस्ट होता है बीएसई पे, 298 पे लिस्ट होता है एनएसई पे। हम कह सकते हैं 169 रुपीज़ के सामने जो एनालिस्ट की एक्सपेक्टेशन थी वो मात्र दो सौ पैंतालीस रुपये की थी। मेरा भी ज़्यादा अनुमान इससे ऊपर नहीं था और मुझे भी ये लगा था कि हाँ इसके आसपास ये लिस्ट होने वाला है, लेकिन उससे ज़्यादा ऊपर गया, ऑलमोस्ट पचास रुपये ऊपर उसके लिस्टिंग देना ये छोटी मोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात, आपने जिस तरीके की यहाँ पर वॉल्यूम देखी है वो भी अपने आप में काफ़ी बढ़िया थी। ये ज़रूर है कि इस बार इन सब आईपीओज में ऐसा लगा है कि रिटेलर्स का जो पार्टिसिपेशन है वो बहुत देखने को मिला है। अब इसको एक नेगेटिव बात कहूँ, पॉजिटिव बात कहूँ, ये अपने आप में क्वेश्चनेबल है, बिकॉज दोस्तों रिटेलर्स को हमेशा माना क्या जाता है कि वो वीक हैंड्स होते हैं, राइट। वीक हैंड्स का मतलब क्या होता है कि देखिए रिटेलर जो है वो डेफिनेटली हो सकता है कि जैसे ही शेयर गिरे तो बेचना चालू कर दे घबराहट के बात कर रहा हूँ, जैसे डर जाते हैं काफ़ी बार रिटेलर्स। लेकिन जब दोस्तों इंस्टीट्यूशंस बाइंग करते हैं तो वो ऐसे वीक हैंड्स नहीं होते, वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स होते हैं, बिकॉज वो अगर कोई गिरावट भी आती है तो वो ऐसे गिरावट से डरने वाले नहीं होते। लेकिन रिटेलर्स एक बार दोस्तों हम कह सकते हैं कि डेफिनेटली अपना पोजीशन चेंज करने करता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन वही अगर क्यू आई बीज़ हो या फिर मैं कहूँ म्यूचुअल फंड्स हो, वो डेफिनेटली इतने ज़्यादा वीक हैंड्स नहीं होते, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैंड्स माने जाते हैं। लेकिन वैसे यहाँ पे अगर देखा जाए तो आज जब मैंने देखा तो ज़रूर ब्लॉक डील्स हुई है कुछ, इसमें नाम निकल कर आया है। ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो क्यू आई बीज़ ने बहुत अच्छा सब्सक्राइब किया था इस इशू को, तो हो सकता है कि आज क्यू आई बीज़ ने बाइंग की हो, बट एग्जैक्ट जो मेरे पास वैल्यू आई उसमें कोई ऐसा नाम नहीं था कि आज ब्लॉक डील में देखने को मिला। तो ये ज़रूर एक पॉइंट है मेरे हिसाब से कि आज कोई ब्लॉक डील में ऐसे बड़े बड़े नाम निकल के नहीं आए। ज़रूर देखिए आज बाइंग तो देखने को मिली है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि वो बाइंग किसकी तरफ से देखने को मिली है, रिटेलर्स की तरफ से देखने को मिली है या फिर इंस्टीट्यूशन की तरफ से देखने को मिली है, वो एग्जैक्ट अभी तक पता चल नहीं पाया है, इसलिए एक क्वेश्चनेबल है। बाकी बाकी सब तो ठीक है। अब कंपनी को अगर देखेंगे तो कंपनी नो डाउट काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आती है। लगातार अगर आप देखेंगे कंपनी के रेवेन्यूज़ वो काफ़ी बढ़िया तरीके से बढ़ रहे हैं। ऑलमोस्ट फिफ्टीन परसेंट के रेवेन्यू कंपनी को ग्रो किए थे। ऑलमोस्ट चार हज़ार अस्सी करोड़ जो पहले तीन हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़ के आसपास था। जो कंपनी का पैट था वो दो सौ तेरह करोड़ पर आया, जो ऑलमोस्ट वन सिक्सटी थ्री करोड़ का था। तो यहाँ पर आपने जो राइज देखा वो अपने आप में काफ़ी शानदार था, इसमें कोई दोहराई नहीं है, काफ़ी बढ़िया आपको कंपनी का रेवेन्यू प्लस प्रॉफिट बढ़ता हुआ देखने को मिला। लेकिन यही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो आज लिस्टिंग हुई इसने बहुत बढ़िया किया एंड यहाँ पे हम कह सकते हैं जो मूवमेंट आया वो बहुत शानदार था। अब यहाँ पर अगर कोई एक्सपर्ट की मैं आपको राय बताऊँ, जो एक्सपर्ट की राय निकल कर आ रही है गंधार ऑयल के ऊपर कि यहाँ से क्या करना चाहिए, तो गंधार ऑयल रिफाइनरी पे अगर कोई एक्सपर्ट की राय समझे तो जो एक्सपर्ट की राय इस पर निकल कर आई है, इसमें उन्होंने उनके द्वारा यही कहा गया है as expected a solid listing gains, मतलब बहुत अच्छी लिस्टिंग देखने को मिली, एक्सपेक्टेशन से काफ़ी अबाव देखने को मिली, और एक leading manufacturer of white oil, क्योंकि याद रखिएगा इनका काम ही वाइट ऑयल का है। सो गंधार ऑयल मेनली क्योंकि इनकी रीजनेबल आईपीएल आईपीओ वैल्यूएशंस थे, तो इसने भी अपने आप में काफ़ी बड़ा रोल प्ले किया है इतनी अच्छी लिस्टिंग के अंदर। और ये कहा कि अगर आप इसको कंपेयर करते हैं इसके पीयर्स से, जिस जो ट्रेड करते हैं वो काफ़ी हाई ट्रेड करते थे, लेकिन कंपनी जिस वैल्यूएशन पे लेके आई वो मेजरली काफ़ी कंफर्टेबल थे एंड हम कह सकते हैं कि काफ़ी रीजनेबल थे। अब यहाँ पर उनका मानना क्या है, उनका मानना यही है कि जो वैल्यूएशन गैप है वो काफ़ी नैरो हो चुका है, मतलब कम हो चुका है, और गंधार अब इनके पीयर्स से ज़्यादा ऊपर लिस्ट नहीं करता है, या फिर ज़्यादा सॉरी ज़्यादा नीचे लिस्ट नहीं करता है, या फिर हम कह सकते हैं बहुत ऐसा नहीं कि वैल्यूएशन का यहाँ पर अब कंफर्ट आएगा। तो उनका मानना है कि यहाँ से जो अपसाइड की लिमिट है वो ज़्यादा नहीं है, अब यहाँ से ज़्यादा तेज़ी की उम्मीद करके ना चले, ऐसा उनका मानना है। Hence expects limited upside, upside है लेकिन लिमिटेड है, मतलब बहुत ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर मेरे हिसाब से आजकल हो क्या रहा है ना, एक बात जो मैंने नहीं देखी है वो ये है कि लिस्टिंग के बाद बहुत अट्रैक्शन आता है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन क्या आता है कि जिनको नहीं आया था आया होता है आईपीओ वो खरीदने चालू कर देते हैं, क्योंकि यहाँ से उनको लगता है कि बहुत जल्दी हम दस पंद्रह बीस परसेंट बना लेंगे, जो मेरे हिसाब से गलत है। क्यों? उसके पीछे का रीज़न है, देखिए एक दो में आईपीओ में बन जाए, लेकिन हर आईपीओ में बनेगा ऐसा भी नहीं है, राइट। इस बात को आपको समझ के चलना पड़ेगा ज़रूर। आजकल अगर आप लास्ट चार पाँच आईपीओ देखेंगे तो उनमें ऐसा ही कुछ देखने को मिला है मूव, जैसे प्रोटीन ई गवर्नमेंट आप देखिए, आप एक तरफा अभी रैली करके गया है। लेकिन इसी में अगर आप ईसर स्मॉल फाइनेंस देखेंगे तो वहाँ पर कोई रैली आपको देखने को नहीं मिली। तो याद रखिए ये आईपीओ टू आईपीओ डिपेंड करता है, वैल्यूएशन टू वैल्यूएशन डिपेंड करता है। अब जैसे आई रेडा को देखेंगे तो बहुत बढ़िया मूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है आफ्टर लिस्टिंग ऑल्सो। बट मेरा क्या मानना है कि हमेशा दोस्तों जो लिस्टिंग के बाद स्टॉक के वैल्यूएशंस में उतना कंफर्ट नहीं आता है, राइट। वैल्यूएशन का बहुत अच्छा नहीं दिखता है। अगर वैल्यूएशन अभी भी उसके बाद बहुत सही हो, जैसे कि हम कह सकते हैं प्रोटीन की कि वैल्यूएशन उसके कोई स्टॉक चला ही नहीं तो वैल्यूएशन की बात ही अब ज़्यादा दूर नहीं आई। लेकिन ये बात समझनी पड़ेगी कि कंपनी टू कंपनी वो डिफर करता है और हर कंपनी के अंदर दोस्तों जब अच्छी लिस्टिंग हो जाती है, क्योंकि जब कोई शेयर नब्बे परसेंट चल गया ना तो उसके बाद दोस्तों लेना ही अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है उस स्टॉक को। उस बात को आपको समझना पड़ेगा। बाकी अगर आज एग्जैक्ट क्लोजिंग प्राइस देखा जाए तो तीन सौ इकचालीस पे शेयर बंद हुआ है, ऑलमोस्ट 78.34% का आपको अपसाइड देखने को मिल चुका है इसके अंदर। एंड कह सकते हैं काफ़ी बढ़िया जो मूव है वो देखने को मिला 78.34% का, बल्कि थ्री फोर्टी फोर रुपीज़ का आज इसका हाई था। लो जो था वो दिन का हम 295 का कह सकते हैं। तो ये बात ज़रूर है कि दिन के लोस के तरफ बंद हुआ है और दिन के लोस की तरफ बंद क्यों हुआ है, बिकॉज ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा उस समय सेलिंग साइड पे आपको ऑर्डर्स देखने को मिले, क्योंकि एक अगर आप चार्ट नोटिस कर सकते हैं तो चार्ट में आपको साफ से दिख रहा है कि एक शुरुआत में एक बहुत बड़ी अपसाइड देखने को मिल गई, शुरुआत में ही देखिए वो खुला और उसके बाद लगातार अगर आप देखेंगे तो एक रेंज में कंसोलिडेट कर गया। उस रेंज के अंदर ही दोस्तों स्टॉक में आपको मेनली ट्रेड देखने को मिला है और वो कौन सा रेंज है, वो तीन सौ दस रुपये के नीचे का रेंज है। इसका मतलब ये ज़रूर है कि देखिए एक आपको स्टॉक के अंदर रेजिस्टेंस फेस होता हुआ नजर आया, बीच में स्टॉक तीन सौ रुपये के नीचे भी गया बट वापस से हम कह सकते हैं वहाँ से रिकवरी कर गया। बाकी वापस से अगर आप नोटिस करेंगे तो वापस से थ्री हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर चले गया, लेकिन उस समय लो बन गया था two hundred and ninety five rupees का। अब देखिए टेक्निकली देखा जाए तो स्टॉक का चार्ट कुछ खास अभी आप अवेलेबल नहीं है, तो उसके ऊपर कमेंट करना भी अपने आप में गलत होगा। लेकिन ये ज़रूर है कि हाँ, शेयर के लिए साढ़े तीन सौ तक का लेवल बहुत आसानी से पार नहीं होगा, इसको आपको मान के चलना पड़ेगा। एक प्लस पॉइंट क्या है कंपनी के लिए आपको मैं बता सकता हूँ, वो है दोस्तों आज 300 प्लस की क्लोजिंग। 300 प्लस की जो क्लोजिंग आई है वो नो डाउट इसके लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है, राइट। आज की अगर वॉल्यूम की बात करता हूँ तो वॉल्यूम अगर आप नोटिस करेंगे तो ऑलमोस्ट थ्री करोड़ eighty lakh twenty eight thousand one hundred share आपको ट्रेड होते हुए देखने को मिले। तो ये बात तो साफ है कि आज का जो वॉल्यूम था वो भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिला, डेफिनेटली ट्रेडिंग हुई है। बट जैसा मैंने बताया लोगों ने आज अपना मुनाफा बुक करना सही समझा। अगर मैं ये कहता हूँ तो वो बात गलत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि अगर आप शेयर में जब दोस्तों एक डाउन डाउन का ट्रेंड देख रहे हैं तो इसका मतलब सिंपल बात है कि लोग अपना मुनाफा बुक कर रहे हैं क्योंकि लोगों को बहुत अच्छा रिटर्न मिल गया। और यह हम कह सकते हैं कि जिसने इस आई पे बेचा वो तो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा खुश होगा, क्योंकि उसके, उसका ना, उसने तो सबसे ज़्यादा मैक्स प्रॉफिट बुक कर लिया, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। लेकिन अब क्वेश्चन सबके मन में यही होगा कि आगे करना क्या चाहिए। देखिए सिंपल सी बात है, मैं हमेशा यही कहता हूँ, अगेन मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, ना ही कोई यहाँ पर मैं इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र हूँ, ये जस्ट मेरा खुद का पर्सनल व्यू है जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। सिंपल सी बात जो मुझे लगती है दोस्तों वो यही है कि यहाँ से स्टॉक जो है वो थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा एंड आई थिंक सेटल होने दीजिए। मुझे ये देखना है कि तीन सौ रुपये के ऊपर टिक पाता है कि नहीं टिक पाता है। दूसरी बात, अगर कंपनी के नंबर्स निकल के आ जाते हैं, वैसे तो निकल के आना मुश्किल है, बट अगर निकल के आ जाते हैं तो नंबर्स को देखिए, नंबर्स किस तरीके के कंपनी के आ रहे हैं, और कंपनी के नंबर्स अगर अच्छे निकल के आते हैं तो अगर नंबर्स सही निकल के नहीं आते हैं तो फिर डेफिनेटली थोड़ा सा वैल्यूएशन जिस तरह से सही होगा, सही बैठेगा, उसके बाद दोस्तों मेरे हिसाब से कोई पोजीशन बनानी चाहिए। उनके पास ऑलरेडी है, अगर आपका व्यू लॉन्गर टर्म का है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आपने आज ही लिया है और डेफिनेटली नुकसान में हो तो मेरे हिसाब से यही है कि आपको स्टॉप लॉस बना के चलना चाहिए। हमेशा पाँच परसेंट या फिर दस परसेंट का स्टॉप लॉस रखिए ताकि सही रहेगा, राइट। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.